वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर भिंडी बनाते समय आप ये एक चीज डाल देंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो फ्रेंड चलो शुरू करते हैं वीडियो बनाना। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर भिंडियों को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। इसके डंठले को आपको बिल्कुल हटा देना है, यहाँ से दोनों तरफ से आपको डंठले को हटा लेना है। भिंडी आपको यहाँ पर ज्यादा पकी हुई नहीं लेनी है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से मैं सभी डंठले को हटाऊंगी। और फ्रेंड देखिए, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ से मैंने भिंडियों को कट कर लिया है और देखिए अब हम इसे इस तरह से कटिंग करेंगे। तो अभी हमने डंठले को कट किया था, अब आपको भिंडी को कट करना है। आप जो भी शेप देना चाहते हो वो यहाँ पर दे सकते हो, लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे इसे चार भागों में कट करके तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और फ्रेंड देखिए इस तरह से आपको सभी को कट कर लेना है। यहाँ से मैं सभी को कट करूंगी, आपको इसके बीजों को बिल्कुल नहीं हटाना है। बीज इसके पके हुए नहीं है, कच्चे बीज हैं, तो आप इन्हें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ से मैंने भिंडी को कट कर लिया है और इसे आपको इस तरह से एक बर्तन में डाल लेना है। यहाँ से तो मैं इसे बर्तन में यहाँ से डालती हूँ और उसके बाद में देखिए इस तरह से भिंडी डालने के बाद में जो बीज बचा है इन्हें भी आपको इसके अंदर डाल लेना है। तो यहाँ से बीजों को भी हम अपने को इस बर्तन में डाल लेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेंगे एक बड़ा सा बर्तन। तो यहाँ से बड़ा बर्तन मैंने ले लिया है और बड़े बर्तन में आपको इन्हें यहाँ से ट्रांसफर कर देना है। तो मैंने यहाँ पर भिंडियों को दूसरे बर्तन में डाल लिया है। अब हम इसमें करेंगे कुछ मसाले कर सकते हैं जो रेगुलर आप इस्तेमाल करते हैं।
वही इस्तेमाल ऐड।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर को ऐड कर दिया है और यहाँ पर मिर्च, हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। और यहाँ से देखिए थोड़ा सा नमक इसके अंदर आपको ऐड कर देना है और थोड़ा गरम मसाला, सिर्फ इतना ही मसाले आपको इसके अंदर ऐड करने हैं, ज्यादा मसाले आपको इसके अंदर ऐड नहीं करने हैं। और सभी मसालों को आपको यहाँ से इस तरह से मिक्स कर देना है। भिंडी के अंदर अच्छी तरह से मसाले को इस तरह से मिक्स करते हुए लगा लेना है। तो यहाँ से सभी मसाला अच्छी तरह से इसके अंदर ऐड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ से मैं आज इस भिंडी को बहुत अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। तो मैंने क्या किया है, इसे मसाले को नीचे ही डालना। देखिए यहाँ से आपको इसी तरह से भिंडी में नीचे ही मसाला भी डाल सकते हो। और अब हम आ चुके हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने कढ़ाई को रखा और उसमें दो चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल यहाँ पर सरसों का इस्तेमाल करना है आपको। ऑयल गर्म होने के बाद में इसके अंदर आपको आधा चम्मच के करीब अजवाइन डाल देना है। अजवाइन डालने के बाद आपको यहाँ पर तीन से चार कलियां लहसुन की डाल देनी है। लहसुन को आपको अच्छी तरह से फ्राई करना है। उसके बाद में प्याज को इसके अंदर ऐड कर देना है। प्याज को भी आपको हल्का सुनहरा कलर आने तक आपको फ्राई करना है।
तो यहाँ से आपको हल्का सा कलर आ जाए, उसके बाद में प्याज देखिए हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ से भी फ्राई नहीं हुई है, आपको इसे एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई करना है बिल्कुल लो फ्लेम पर। यहाँ से देखिए मैं भी आपको दिखाती हूँ, इसमें हल्का सुनहरा कलर आ चुका है डेढ़ मिनट के बाद। अब यहाँ पर सभी को इस तरह से आपको मिक्स करना है प्याजों को। और अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के करीब बेसन। तो देखिए यहाँ पर बेसन मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अगर आप रेसिपी में बेसन को डालते हैं इसमें तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। ये आज हम भिंडी और बेसन का बहुत ही अच्छी रेसिपी बनाकर दिखाएँगे आपको। तो यहाँ से आप इसमें आधा कटोरी के करीब पानी डाल देना। जैसे ही आप पानी डालोगे थोड़ा सा इस तरह से सूखने लगेगा। तो आपको थोड़ा और इसमें आधी कटोरी के करीब पानी डाल देना, यानी कि आप बड़ी आधी कटोरी के करीब पानी इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ से देखिए इसे आपको इस तरह से अच्छी तरह से बेसन को भून लेना है। जैसे ही हमारा बेसन यहाँ से भून जाएगा, बेसन को आपको यहाँ पर एक मिनट तक अच्छी तरह से पकाना है। तो ये अच्छी तरह से पक जाएगा, इसका कलर चेंज नहीं करना। उसके बाद में आपको ये जो हमने भिंडी रखी थी मसाला मिलाकर इसके अंदर, तो आपको इसके अंदर इसे ऐड कर देना है। और अब आपको इस तरह से इसे मिक्स कर देना है यहाँ से। तो हमारी भिंडी देखिए इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगी। तो अभी आपको क्या करना है, इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। पानी आपको इसमें बिल्कुल नहीं डालना है यहाँ से। तो अब हमारी भिंडी यहाँ से देखिए अच्छी तरह से मसाले के अंदर यहाँ से देखिए मिक्स हो चुकी है। अब हमें इसे एक से डेढ़ मिनट और पकाना है और एक से डेढ़ मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ से ये हमारी भिंडी देखिए कैसी बनकर तैयार हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, स्वादिष्ट बहुत लगती है ये भिंडी खाने में। तो अभी हम इसमें क्या डालेंगे यहाँ से मैं अभी आपको दिखाती हूँ। हमें यहाँ पर एक बड़ा नींबू लेना है और उसका रस इसके अंदर डाल देना है, इससे और भी स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे यहाँ पर आप कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स, आप इसी तरह से अपने घर पर इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। रोटी या पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है ये रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताना कमेंट करके कौन-कौन अपने घर पर इस तरह से इस भिंडी को बनाकर खाते हैं। तो यहाँ से देखिए बनकर तैयार हो चुके, मैं भी आपको दिखाती हूँ। सिर्फ आप इसे पाँच मिनट के अंदर बनाकर तैयार कर सकते हैं। भिंडी को बिल्कुल भी झंझट नहीं लगेगा यहाँ पर, ना ही आपका ज़्यादा समय लगेगा, समय में बनकर तैयार हो जाती है। और देखिए देखने में भी बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनेगी अगर आप इस तरह से बनाते हैं।